नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। जब जागो तभी सवेरा। मैं Pal B Basnayat, Tiens international और इंटरनेशनल डायमंड्स नेटवर्क सिस्टम की तरफ से आज के स्पेशल प्रोग्राम में आप सभी लीडर्स का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एक स्पेशल मौका, एक स्पेशल टाइम, जब आज आपको एक ऐसे लीडर से मिलने का मौका मिल रहा है जो पिछले पैंडमिक के समय में जिन्होंने अपने और अपनी टीम के साथ कुछ ऐसा करके दिखाया कि आज वो बहुत सारे लीडर्स की इंस्पिरेशन है और वो अपनी फीलिंग्स, अपने एक्सपीरियंस, उनकी कामयाबी का राज, ये सब कुछ वो खुद बताएंगी अपनी जुबानी। बट उससे पहले हम तीन क्वेश्चन उनसे करेंगे और तीनों क्वेश्चन के जवाब लेंगे और फिर हम जरूर चाहेंगे कि वो अपने बारे में अपनी फीलिंग्स जरूर बताएं। टियांस में आने से पहले वो एक होम मेकर थे, लेकिन आज टियांस में आकर उन्होंने as a business woman, as a entrepreneur अपनी एक नई मंजिल, नई दिशा और नई उम्मीदों की तरफ अपने कदम बढ़ाए और बहुत आगे आ चुकी हैं बहुत कम टाइम में और बहुत यंग हैं अभी। पूरा लाइफ, पूरा कैरियर, पूरी ज़िंदगी ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी के लिए, हिंदुस्तान में हज़ारों लोगों को इंस्पायर करने के लिए ये बीड़ा उठ चुका है जो समय के साथ सभी को देखने को मिलेगा भी। तो we feel very proud to introduce sir, and she is none other than our VANITA RAJ, 8 star, and going to be bronze lion, silver lion and gold lion very soon. और सबसे पहले कि वो आए और मैं एक ही चीज जानना चाहता हूं कि टियांस के बारे में वो इतना कुछ जानती हैं, टियांस के बारे में इतनी सारी बातें बताते हैं, टियांस ये, टियांस वो, टियांस इंटरनेशनल कंपनी 26 साल से पूरी दुनिया में करोड़ों लोगों की लाइफ को बदल रही है। तो कंपनी का प्रोफाइल इतना शानदार है, इतना जबरदस्त है कि आज आप एक इतनी बड़ी कंपनी के पार्टनर बन के काम कर रहे हैं। आप कैसा महसूस करते हैं? पहला मैं कंपनी के लिए एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। सेकंड जो क्वेश्चन मेरा होगा वो होगा, इस कंपनी के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, हम सभी प्रोडक्ट की बात नहीं करेंगे आपसे, मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं कौन सा प्रोडक्ट ऐसा था, कौन कौन से ऐसे प्रोडक्ट हैं जो आपके और आपकी टीम की जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट का काम कर रहे हैं।
और तीसरा क्वेश्चन होगा, और तीनों ही क्वेश्चन मैं साथ में पूछ रहा हूँ ताकि मुझे वन बाय वन नहीं पूछना पड़ेगा, और ज़रूरत पड़ी तो मैं ज़रूर बीच में आए एंटर फियर भी करूँगा कि थर्ड क्वेश्चन इज़, जब आप लोगों को बिज़नेस समझाते हो तो अक्सर आप किन बातों का ध्यान रखते हो? क्योंकि हम जानते हैं जब हम वन टू वन मीटिंग करते हैं तो हमें according to person, according to situation चीजों को बताना पड़ता है। तो ये आज का सेशन बहुत ही रिच, बहुत ही एक्सपीरियंस से भरपूर आपको मिलने वाला है। इस बात का दावा मैं एडवांस में कर सकता हूँ। और यही हम चाहते हैं, जितने भी लीडर एट स्टार बने हैं, bronze lion, silver lion, gold lion, अगर वाकई में आपने कुछ करके दिखाया है ना, please welcome our great leader VANITA RAJ ji. बहुत बहुत स्वागत है आपका, most most welcome, over to you. आपका स्वागत है और बेसब्री से सभी लीडर आपका इंतजार कर रहे हैं।
Thank you sir.
Most welcome, over to you VANITA RAJ ji.
Thank you sir, thank you so much. First of all sir hearted thanks करना चाहूँगी आपका, और thank you sir, thank you. And मैं VANITA RAJ और, uh, सभी पैनल्स में जितने भी न्यू डिस्ट्रीब्यूटर्स और न्यू गेस्ट और सीनियर लीडर्स और मेरे mentors and sir specially big big thanks और सभी का वार्म वेलकम करना चाहूँगी। थैंक यू सर। जरूर आज मैं शेयर करना चाहूँगी, बताना चाहूँगी, जैसे कि सर, आ, सबसे पहले आपने मुझसे पूछा कंपनी को लेकर। बिल्कुल सर, अगर मैं कंपनी की बात करूँ तो आई फील प्राउड और मैं इस तरह से महसूस करती हूँ आज कि मैं एक बहुत बड़े इंडस्ट्री और बहुत बड़े प्लेटफॉर्म में हूँ, बहुत ही शानदार, जिसको सर मेरे पास वर्ड्स नहीं है और, अ, मैं अनुमान भी नहीं लगा सकती थी, अंदाजा भी नहीं था कि आज मैं एक ऐसी इंडस्ट्री के साथ हूँ जो पिछले 26 साल से काम कर रही है ग्लोबली 190 देशों में और करोड़ों लोगों की जिंदगी को ट्रांसफॉर्म किया है। तो रियली सर मैं फील प्राउड एंड थैंक्स करती हूँ ऑलवेज गॉड का कि गॉड इतना शानदार प्लेटफॉर्म मुझे मिला और इतनी जबरदस्त प्लेटफॉर्म, एक अपॉर्चुनिटी जो मुझे मिली। सर मेरे पास वर्ड्स नहीं है। मैं कंपनी की बात करूं, प्रोडक्ट की बात करूं तो एक से बढ़कर एक शानदार प्रोडक्ट, आप जो प्रोडक्ट है कंपनी की बैकबोन, अगर मैं बात करूं तो आज प्रोडक्ट की बदौलत जो मेरी जिंदगी चेंज हुई है सर, और कंपनी जब मैंने देखा सर, अभी कुछ दिन पहले ही जब हमारी कंपनी की ट्वेंटी सिक्स्थ एनिवर्सरी थी तो सर उस दिन मैं ये कह सकती हूँ कि जो मैं पूरा दिन सिर्फ़ और सिर्फ़ ये फील कर रही थी कि मैं एक इतने बड़ी इंडस्ट्री की पार्ट हूँ। मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था यहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ़ मैंने बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार या टोटली बात करूँ तो पचास हज़ार से अपना बिज़नेस स्टार्ट कर चुकी हूँ मैं। और अगर हम कभी भी ज़िंदगी में इस तरह की एक इंडस्ट्री में या खुद से बनाना चाहे तो मुझे नहीं लगता ये पॉसिबल है, क्योंकि अरबों खरबों मिलियन की जो इंडस्ट्री है वो सबके बस में नहीं है। पर मुझे समझ आया सर कि हम मेरे पास बनी बनाई इंडस्ट्री है और मैं इस इंडस्ट्री की पार्ट बन चुकी हूँ। तो thank you sir, thank you, big big thanks. मैं स्पेशली thanks देना चाहूँगी our great mentor mister Yograj sir को और my mentor Mrs Tanuraj ma'am का, क्योंकि सर मुझे मुझे इस इंडस्ट्री से इंट्रोड्यूस करवाया। एंड स्पेशली thanks मेरा गॉड को देना चाहूँगी कि, और खुद को भी सर ये फील करती हूँ कि मैंने इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया तो मैं दुनिया में सबसे ज़्यादा लक्की पर्सन हूँ कि उस दिन जब मुझे बताया जा रहा था कि आज भी मुझे डर लगता है कि अगर मैंने इसको इनकेस नहीं किया होता, ग्रैब नहीं किया होता या कहीं ना कहीं मैंने, मैं चूक गई होती तो शायद आज मैं यहाँ नहीं होती, आज मुझे लोग जान नहीं रहे होते। तो ये है सर मेरा कंपनी को लेकर। और अगर मैं बात करूं, जैसे आपने सेकंड क्वेश्चन किया था कि कौन से प्रोडक्ट को लेकर आज मैंने खुद को और मेरी टीम को लेकर बात हो रही है, ग्रोथ की और जिंदगी को चेंज किया, तो सर बिल्कुल स्टार्टिंग की थी अपने सैनिटरी नैपकिन से। जब मैं यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई थी तो सैनिटरी नैपकिन पे काम स्टार्ट किया था। हेल्थ को लेकर भी आई थी कि एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें हेल्थ के प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, और ये बात समझ आ चुकी थी और सभी को ये बात समझ आ चुकी है, क्योंकि जब तक मुझे लगता है धरती रहेगी तब तक लोगों को हेल्थ चाहिए। आज दुनिया में बहुत ज्यादा हेल्थ क्राइसिस है और हम लोग, मैं और हम लोग जितने भी पैनल्स में लोग हैं और हजारों लाखों डिस्ट्रीब्यूटर्स यहाँ पे, हम एक ऐसी इंडस्ट्री के साथ है जो हेल्थ पे काम कर रही है, जो हेल्थ इंडस्ट्री है। तो सर मैंने सैनिटरी नैपकिन में स्टार्टअप किया और बहुत ही शानदार वर्क किया। एक ऐसा जबरदस्त सैनिटरी नैपकिन जो मैं ये कहती हूँ कि वर्ल्ड का बेस्ट सैनिटरी नैपकिन सिर्फ और सिर्फ एरीज है, क्योंकि आज तक बहुत से नैपकिन यूज किए जा रहे थे, खुद भी यूज कर रही थी और अपने इर्द गिर्द चारों साइड जब हम देखते हैं सोसाइटी में तो हमने यही पाया था कि जितना भी मार्केट में सैनिटरी नैपकिन यूज होता है हर मंथ, यानी कि हर सेकंड में एक लेडी, एक लड़की पीरियड्स में जाती है, तो जो हमारा सैनिटरी नैपकिन है वो जिंदगी भर के लिए हमारा सबसे मेन प्रोडक्ट कहलाया जाता है। तो मैंने पाया कि आज की बढ़ती हुई मल्टीपल प्रॉब्लम्स, यहाँ तक कि अगर डाटा देखते हैं तो हर सात मिनट में, दस मिनट में एक लेडी की मौत होती है कैंसर के कारण। और ये जो हमारा कैंसर बनता है, इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारा सैनिटरी नैपकिन, पुअर क्वालिटी के सैनिटरी नैपकिन है, जो कि मार्केट में पाए जा रहे हैं। तो सर, जब मैं एरीज से इंट्रोड्यूस हुई तो उस दिन मैंने ये ठान ली थी कि मैं इस नैपकिन को लेकर ज़रूर काम करूँगी। मैं खुद की ज़िंदगी को तो चेंज करूँगी ही करूँगी, यानी कि अपने आप को हेल्दी करूँगी। पर मुझे लगता है कि जब मैं खुद हेल्दी हो जाऊँगी तो मैं अपने साथ
बिल्कुल लगता है सिग्नल की थोड़ी सी प्लस माइनस है, but no problem, we are waiting for you. जी जी, आ रही है आवाज।
सर आ रही है?
हाँ जी।
जी sir, thank you sir, thank you. Signal problem तो सॉरी सर। तो सर यही कहना चाहूँगी कि आज जब हमने धीरे धीरे इस इंडस्ट्री को जाना, पहचाना और बिल्कुल डीपली, तो आज फ़ूड सप्लीमेंट, जैसे कि मैं ज़रूर बताना चाहूँगी कि जो हम, हमारी इंडस्ट्री है, जो कंपनी है, वो यहाँ पे मेडिसिन नहीं है। हम मेडिसिन पे काम नहीं करते हैं, हम फ़ूड सप्लीमेंट न्यूट्रिशन पे काम करते हैं। और इस तरह के फ़ूड सप्लीमेंट कंपनी के पास अवेलेबल है, जो कि हर एक इंसान को हर घर में हम सभी को ही चाहिए, क्योंकि हम खाना खाते हैं, बहुत सी चीज़ें लेते हैं, ऐसा नहीं है, पर हर एक इंसान प्रॉपर अपना, जैसे कि बात करते हैं फ्रूट, साग, सब्ज़ियाँ, इस तरह की चीज़ें हम नहीं ले पाते अपने खाने में, तो हमें बहुत ज़्यादा नीड है प्रॉपर न्यूट्रिशन की। तो ये मुझे समझ आया मेरी टीम को भी कि जो हमारी बॉडी को सबसे ज़्यादा नीड है वो फ़ूड सप्लीमेंट हमारी इंडस्ट्री, हमारी कंपनी बनाती है। तो सर उस पर हमने काम करना स्टार्ट किया। एंड आज मैं बात कर सकती हूँ जी, अगर मैं बात करूँ इक्विपमेंट्स की, तो मेरा सर सबसे फेवरेट प्रोडक्ट बन चुका है त्यांस में VCM machine, blood circulator massager machine, जो कि सर एक खुद में एक मिनी हॉस्पिटल है। रियली सर, आ, मैंने बहुत से लोगों के पहले भी टेस्टिमोनीज को लेकर बात करी थी कि जो बीसीएम मशीन है, ब्लड सर्कुलेटर मसाजर मशीन, वो हमारे घर का मिनी हॉस्पिटल है। और मैं ये कहती हूँ कि हज़ारों बीमारियों की एक जड़ है। जब से मैं त्यांस में हूँ, मैं ये कह सकती हूँ सर कि आज तक मेरे घर पे आफ्टर त्यांस कभी एक भी टैबलेट हमारे घर पे यूज़ नहीं हुई है मेडिसिन।
हम सिर्फ़ और सिर्फ़ फ़ूड सप्लीमेंट्स यूज़ करते हैं और हम सभी मेंबर जितने भी फैमिली में मेंबर्स हैं, मैं हम फिट एंड फाइन है। और मैं ये फील कर रही हूँ खुद में कि मैं डे बाय डे अपने आप को ऐसा महसूस करती हूँ इंटरनली कि मैं और यंग होती जा रही हूँ। क्योंकि सर ये पावर है सप्लीमेंट में और ये पावर है हमारे यहाँ पे इक्विपमेंट्स और बीसीएम मशीन का डेली यूज़ करना। और जितने भी यहाँ पे इक्विपमेंट्स है सर, आज हिमाचल की मैं ये बात कह सकती हूँ कि हमने सैनिटरी नैपकिन में स्टार्ट किया था, बट आज हम फ़ूड सप्लीमेंट, इक्विपमेंट्स, गैजेट्स सभी पे ही काम कर रहे हैं। और सर फाइनली जो आपने एक क्वेश्चन किया था मुझसे, मुझे क्लियर नहीं सुन पाया था, बट फिर भी मुझे समझ आया था कि आपने ये क्वेश्चन किया था कि आप कैसे
नहीं, मैं आपको दोबारा रिपीट करता हूँ। सबसे पहले तो मेरा सेकंड क्वेश्चन अभी अनकम्प्लीट है। मैं ज़रूर चाहूँगा सेकंड सेकंड क्वेश्चन पे हम थोड़ा सा और रोशनी डालेंगे, फिर हम थर्ड क्वेश्चन पे भी जाएँगे और थर्ड क्वेश्चन मैं आपसे रिपीट भी करूँगा दोबारा।
जी सर। जी सर।
सेकंड क्वेश्चन यही है कि जो आप आज बिज़नेस अपनी टीम के साथ आगे बढ़ा रही हैं, आप जब लोगों से अप्रोच करती हैं, लोगों से किन बातों पे बात करती हैं, हेल्थ को लेकर, चीज़ों को लेकर, काम को लेकर, कि लोग आपकी बातों से सहमत होते हैं और लोग आपको ज्वाइन करते हैं या आपकी टीम को ज्वाइन करते हैं। ये हमारे जो लीडर्स हैं इस टाइम पैनल में, और शायद आपसे बहुत कुछ उम्मीद रखते हैं कि जिस तरीके से आप आगे बढ़ रही हैं, कामयाब हो रही हैं, इस तरह की फीलिंग सभी की है। सभी लोग ऐसे ही VANITA RAJ की तरह सक्सेसफुल होना चाहते हैं। और ये खास बात यही है कि कामयाब लोगों की कामयाबी का राज यही होता है, जिसके पास होता है ना वो बहुत बांटता है, और जब बांटता है तो कहते हैं जब हम बांटते हैं तो दस गुना होता है। ये कहना है कि कुदरत ने जो दिया उसको अगर बांटोगे तो दस गुना और हो जाएगा, और मुझे कोई डाउट नहीं है उसमें, क्योंकि आप इन्हीं चीज़ों में विश्वास रखती हैं और ये आपने हमेशा प्रूफ किया है। तो आप क्या कहती हैं, क्या आपकी टीमें कहती हैं, क्या लोगों के साथ बातचीत होती है, उसका थोड़ा सा आप सैंपल बताएँ लोगों को। मैं उम्मीद करता हूँ कि समझ गए होंगे मेरे क्वेश्चन को आप।
जी जी सर, जी बिल्कुल सर, बिल्कुल, थैंक यू। और सर लोगों को लेकर मैं ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि किस तरह से मैं लोगों को यहाँ पे काम के लिए और हेल्थ को लेकर या वेल्थ को लेकर उनको बताती हूँ, कैसे इंट्रोड्यूस करवाती हूँ और कैसे लोग मेरे साथ एसोसिएट होते हैं। तो सर सबसे पहले मैं ये ज़रूर बात करती हूँ, मैं कहीं भी किसी से भी मैं मिलती हूँ, चाहे मेरा डेमोस्ट्रेशन है, चाहे मैं होम मीटिंग करती हूँ, जिस तरह से माहौल रहता है सर, मैं अकॉर्डिंग टू माहौल बात करती हूँ।
तो सबसे पहले मेरा यही रहता है, जब सबसे पहले शुरुआत नैपकिन को लेकर रहती है, एक डेमोस्ट्रेशन प्रॉपर होता है तो वहाँ पे लोगों को चीज़ें समझ आती है कि जिस प्रोडक्ट में आज त्यांस काम कर रही है, जो इंडस्ट्री है, वो हेल्थ को लेकर काम हो रहा है। तो ये बात सबको क्लियर करती हूँ कि देखिए, आज हम सबको हेल्थ चाहिए और मैं एक ऐसी इंडस्ट्री से आपको इंट्रोड्यूस करवा रही हूँ जो आपको हेल्थ भी देती है और वेल्थ भी देती है। तो ये एक शानदार मौका है, ये एक बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है हम सभी के लिए कि हम अपने आप को हेल्थ के साथ साथ वेल्थ दोनों चीज़ें ग्रैब कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं। सर, मैं इस तरह की जब बात रखती हूँ लोगों के बीच तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, मैंने कभी भी किसी भी नए पर्सन से मैं जब मिलती हूँ, मैं कभी ये बात नहीं करती कि मैं आपको किसी कंपनी में जोड़ना चाहती हूँ या आप लोग मेरे साथ जुड़ जाएँ या आप लोग ऐसा करें, फिर हम ऐसा करेंगे। जैसे लोगों का रहता है, मैं एक बात ज़रूर कहती हूँ अपनी पूरी एंटायर टीम को कि हमें आज भी, जैसे सर आप सिखाते हैं कि हम देने वालों में से हैं, हम लेने वालों में से नहीं है। हम बहुत लकी है कि हमारे को ये मौका मिल चुका है। जब भी आप किसी से मिले, हमें मांगना नहीं है, हम दे रहे हैं तो हम फील करें कि हम कितने लक्की हैं कि जो आज हमें मौका मिला है किसी को ज़िंदगी बदलने का मौका देने के लिए। सर, मैं यही बात कहती हूँ कि देखिए, मैं सर, आप लोग भी मेरी तरह अपनी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं। ये एक मौका है, आप इस मौके को लेते हैं तो मेरी तरफ़ से आपका welcome रहेगा और आप देखेंगे कि साल बाद, छह महीने बाद, साल बाद आप अपनी ज़िंदगी को कितना एंजॉय कर रहे होंगे और आपकी ज़िंदगी चेंज हो चुकी होगी मेरी तरह। क्योंकि मैं अपना ज़रूर बताती हूँ, मुझे लोग जानते भी हैं, जो नहीं जानते हैं, मैं जहाँ जाती हूँ तो उनको मैं ज़रूर दिखाती हूँ कि आज से साल दो साल पहले मैं कुछ भी नहीं थी, मैं सिर्फ़ एक हाउस वाइफ थी। करना बहुत कुछ था ज़िंदगी में, पर करने के लिए ऑप्शन नहीं थे, मेरे पास पैसा नहीं था कि मैं पैसा लगाती हूँ, बिज़नेस स्टार्ट करती हूँ। बट आज जिस इंडस्ट्री में मैं हूँ, यहाँ पे मैंने ज़ीरो इन्वेस्टमेंट से अपना काम स्टार्ट किया और आज मैं यहाँ से लाखों की इनकम ले रही हूँ। तो सर ये बात बहुत हो जाती है। और लोग जब मेरे पास अपनी स्टोरीज नहीं थी, किसी भी इंसान के पास जब वो नया नया किसी इंडस्ट्री को ज्वाइन करता है तो उसकी स्टोरीज नहीं रहती है। तो मैंने अपने सीनियर्स की स्टोरी दिखा दिखा के, योगराज सर की स्टोरी दिखा दिखा के, तनु मैम की और शेखर सर की, आपकी सर, बहुत से लीडर्स की, प्रवीण मैम की, तो मैंने दिखा दिखा के अपने बिज़नेस को बढ़ाया। और आज मेरे पास खुद की स्टोरीज है। आज मैं लोगों को यही बात करती हूँ कि मेरा एक चीज़ ज़रूर रहती है कि मैं जिस अपॉर्चुनिटी को मैंने लिया, ये आप लोगों के लिए भी मौका है। मैं मौका लेकर बात करती हूँ तो सभी को मैं ये ज़रूर बोलती हूँ टीम में कि आप कभी भी जोड़ने की बात ना करें।
हमें यहाँ पे लोगों को ये बताना है कि आ हम सबके लिए ज़िंदगी में कुछ करने का मौका मिल रहा है। तो ये इस तरह से सर रहता है।
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार VANITA RAJ जी, जो आपने अपनी फीलिंग शेयर की कि आप अपनी स्टोरी आज की डेट में रिलेट करती हैं और जब तक अपनी स्टोरी नहीं बनी थी तो आप अपने सीनियर की, अपने कलीग्स की, हमारे बिजनेस पार्टनर जो IDNET SYTEM में हैं, उनकी कामयाब लोगों की स्टोरी को आप अपनी टीम में या फिर जो नए लोग आते थे उनको आप इन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं एनकरेज करती थी, उनका मनोबल बढ़ाती थी और लोग आपके साथ जुड़ते थे। तो यहाँ तक ये बात समझ आती है कि आपने नैपकिन से काम शुरू किया था, लेकिन आज वो समय आ गया है कि नैपकिन ही नहीं, food supplement, personal care, home care से लेकर हमारे जो शानदार इक्विपमेंट हैं आप उसको भी प्रमोट कर रहे हैं और आपकी पूरी टीम उसको प्रमोट कर रही है। कुल मिला के स्टोरी यह है कि शुरुआत सभी लीडर कहीं से भी कर सकते हैं, नैपकिन से भी शुरू कर सकते हैं, सप्लीमेंट से भी कर सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली हमारे को नॉलेज होनी चाहिए सभी प्रोडक्ट के बारे में, पता होना चाहिए हमारे पास क्या क्या प्रोडक्ट है। जिमनेमा है तो ये डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा है, हार्ट के लिए ओमेगा बहुत अच्छा है, एनर्जी के लिए, इम्यून सिस्टम के लिए हमारे पास स्पिरुलिना बहुत अच्छा है, जिंक बहुत अच्छा है, उसके अलावा टूथपेस्ट शानदार है, ऑयल शानदार है, शैम्पू शानदार। कहने का मतलब प्रोडक्ट की रेंज जो है हमारे पास में ज़बरदस्त है, बहुत ही यूनिक और स्पेशल क्वालिटी के प्रोडक्ट। अब, अब तीसरा पड़ाव आता है व्यापार का, बिजनेस का। जब हम बिजनेस की बात करते हैं तो उस टाइम में जैसे आपने कहा कि मैं एकदम लंबी चौड़ी बातें बिजनेस की ना करके मैं कुछ और चीज़ों पे डिस्कस करती हूँ। और अब स्पेसिफिकली हम जरूर जानना चाहेंगे एक बार फिर दोबारा कि किसी भी नए आदमी को जब अप्रोच करते हैं आप या आपकी टीम के लीडर्स, तो आप किन बातों का ध्यान रखती हैं शुरू में, या किस तरह की चीज़ें आप अपनी टीम को सिखाती हैं। तो ये अगली आवाज़ जो सुनेंगे हम VANITA RAJ जी के जबानी, एक बार फिर सुनिए। जी वनीता जी।
हाँ जी सर, थैंक यू। सर आवाज़ आ रही है?
हाँ जी बिल्कुल।
हेलो
जी वनीता जी आपको आवाज़ आ रही होगी? जी वनीता जी आपको आवाज़ आ रही होगी?
जी सर जी।
ड्यू टू टेक्निकल रीजन बार बार आ, मेरे ख्याल से आ, हमारा कनेक्शन कट रहा है but still Vanita ji we are waiting for you
ji sir.
हाँ जी अब आ, आ रही है आवाज़ आपकी। शायद मेरा क्वेश्चन आप तक पहुँच गया होगा।
Ji sir thank you thank you sir.
Ji Vanita ji।
Yes sir. Ji sir thank you sir thank you. और सर सॉरी सिग्नल इश्यूज़ मेरी तरफ़ से है शायद तो मैंने अभी फिर से अपना ऐड ऑन किया है तो शायद अब मेरी आवाज़ क्लियर आ रही होगी सर।
बिल्कुल शानदार।
तो सर सॉरी मैं क्वेश्चन रिपीट करने के लिए कहूँगी क्योंकि उस टाइम मेरे पास सिग्नल नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी जो हमारा क्वेश्चन ये है कि जब आप या आप अपनी टीम को जो भी गाइडलाइन देती हैं या जो भी सिखाती हैं उसमें या फिर जो आप जब काम करते हैं तो आप नए लोगों को क्या सलाह देते हैं? उनको नए लोगों को किस तरीके से अप्रोच करना चाहिए ताकि लोग आपके साथ इस बिज़नेस को ज्वाइन करें?
जी sir thank you sir thank you. मैं अपनी टीम को तो सर हमेशा एक ही बात कहती हूँ, जैसे सर आज टॉपिक भी है कि हंड्रेड परसेंट SUBMISSION, कि हमें SUBMISSION में रहना है। जो हमारे सीनियर्स हमें कहते हैं हमें बिल्कुल उस पे काम करना है अगर हमें सक्सेस पानी है तो। क्योंकि सर अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले मैंने खुद भी ये चीज फॉलो करनी स्टार्ट करी जब मुझे एक चीज समझ आ गई थी कि जिस इंडस्ट्री में मैं काम करती हूँ उस इंडस्ट्री में सिर्फ और सिर्फ बहुत सी चीजों का ध्यान रखना है। सर मैं जरूर शेयर करना चाहूँगी, हमेशा यही रहता है कि अगर हमें जिंदगी में मैं कामयाब होना है या को लेकर रियल में सर दिल से better Tiens, better life, I love Tiens, I love IDNet system, I am a diamond, be all are diamond, go gold on everyone soon, go Malaysia and welcome to Shimla everyone. Thank you sir, thank you so much.
बिल्कुल, और मैं इस पैनल में बैठे हुए सभी लीडर को ये भी बताना चाहूँगा, ये इंटरव्यू जो है ना एट स्टार की हैसियत से अब आप कुछ दिन है, चंद दिन ही सुन रहे हैं आप। चंद दिन ही VANITA RAJ as a eight star बोल रही हैं कि बहुत जल्दी आपके बीच में ब्रॉन्ज लाइन के रूप में और फिर सिल्वर और गोल्ड के रूप में बोलने वाली हैं। तो हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपको VANITA RAJ जी। बिल्कुल आप अपने टारगेट के नज़दीक डे बाय डे पहुँचती जा रही हैं और सभी लोग को धड़कनें बड़ी तेज हैं कि सभी लोग आपको देखना चाहते हैं बहुत जल्दी नए रैंक्स में। और आप जिस तरीके से अपनी टीम के साथ आगे बढ़ रही हैं, हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले 2022 में बहुत सारे लीडर आपकी टीम से गोल्ड लाइन बनने वाले हैं। सोचिए, ये जो माहौल का कमाल होता है ना, वो एक जीता जागता उदाहरण है आपकी टीम में। आज आप एट हैं और आपका गोल्ड गोल्ड हो रहा है और आपकी टीम में सेवन सेवन है और वो भी गोल्ड के लिए देख रहे हैं रास्ता। कितनी बड़ी बात है ये, हम ये कमाल की बात है टियांस की दुनिया में। शायद ही आज तक कभी इतिहास में ऐसा नहीं हुआ होगा जो अब हो रहा है इस टाइम में। तो सभी लीडर के लिए ये बहुत बड़ा मोटिवेशन है कि आज जरूरी नहीं है कौन किस लेवल पे है, मैटर ये है कि 2000 दिसंबर 2022 जो है ना, उससे पहले आप गोल्ड होंगे और आपकी टीम में ना जाने कौन कौन गोल्ड होगा। थोड़ा अपने अंदर इस तरह का जज्बा डाल दीजिए कि मुझे तो करना ही है गोल्ड, लेकिन मुझे अपनी टीम में गोल्ड पैदा करना है, क्योंकि मजा तो जब आएगा। तो इस उम्मीद के साथ कि जिस तरह की एस्पिरेशन, जिस तरह का एफर्मेशन, जिस तरह की पॉजिटिविटी, जिस तरह का SUBMISSION VANITA RAJ जी और उनकी टीम में है, ये हम सब के लिए। आपने देखा आज से एक दिन पहले, दो दिन पहले बैक टू बैक प्रोग्राम आप एक से एक लीडर की बातें सुन रहे हो, उनकी फीलिंग समझ रहे हो, चाहे वो शेखर बोरा जी थे, चाहे वो सुशील चिकारा जी थी, या उससे पहले योगराज जी की फीलिंग्स थी, वासुदेव सर की फीलिंग, अमरीश पंचाल जी आ रहे हैं। मतलब हर लीडर आकर यहाँ पर जो आपको अपनी फीलिंग दे रहा है, उसमें एक जादू है, वाकई में उसमें वाइब्रेशंस हैं, उसमें उम्मीदें हैं, होप है, मिरेकल है। Get ready friends, get ready. December 26 is to be celebrated, going to be celebrated in a big big way. अब तो यह है, अपनी अपनी तैयारी कर लो, अपना गाना, कौन सा गाना गाना अच्छा लगता है, कौन सा डांस करना अच्छा लगता है, कौन सी ड्रेस पहननी अच्छी लगती है, क्योंकि एक गुड न्यूज ये है जो कि पिछले कल के शेयरिंग से इंस्पायर्ड है, कृष्ण बर्मन एंड फैमिली की सुपर्णा वर्मन की तरफ से ये इंस्पिरेशन हमें पिछले कल मिली कि mister and Mrs IDNET SYTEM year 2021 इस प्रोग्राम में एक तड़का लगने वाला है। तो अपने एज ए हस्बैंड और वाइफ जरा सज धज के आइएगा, भाई husband wife couple get ready कईयों कपल ऐसे हैं जो तैयार बैठे हैं सर हम तो कपल में आएँगे। तो आपके लिए ये है कि best mister and missus best couple का अवार्ड आपको मिलने वाला है और आप अपना नॉमिनेशन दे सकते हैं, नंबर वन। अब आप सोचिए, कुछ ऐसे भी है हमारे बीच में, mister and miss smart beautiful. आप सोच रहे हम क्या करें, शादी कर लें दिसंबर से पहले? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, आप टेंशन मत लिया करो, हर एक का ध्यान रखा जाता है इधर। इसमें mister smart person, mister handsome और मिस ब्यूटीफुल, तैयार रहिए, तीन तीन इनाम मिलने वाले हैं।
सर मैं
Mister IDNet 2021, miss beautiful 2021 and mister and missus IDNet system 2021। मैंने आपको एक बात बोली थी, हर हफ़्ते आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। कईयों चीजें हम इसको रौनक वाला, शानदार एक्साइटमेंट, जोश वाला, मौज वाला, मस्ती वाला, सीखने वाला, सिखाने वाला बनाने वाले हैं। तो ये नॉमिनेशन है। और जिनको भी मास्टर ऑफ़ सेरेमनी बनना है, नॉमिनेशन अपनी कर सकते हैं। और जो भी फाइनल डिसीज़न जूरी से आएगा वो सर्वमान्य होना चाहिए। अगर किसी का नाम नहीं आया तो उसको ये नहीं सोचना कि मेरा नाम क्यों नहीं आया, क्योंकि पंच परमात्मा है, है ना। जब पंचों का डिसीज़न रहेगा वही परमात्मा का डिसीज़न है हमारे लिए, राइट। तो आप सोचिए, आज बैक टू बैक ये आपको गुड न्यूज़ दे दी और अब टाइम आ गया है, अभी डेढ़ सौ लोग बैठे हैं तो कुछ लोग सोच रहे हैं यार कुछ तो कहलवा दीजिए सर। तो मैं फ़िलहाल शुभकामनाएँ दूँगा VANITA RAJ जी, आपको पूरी टीम भरपूर गोल्ड लाइन से भरी हुई हो, सौ गोल्ड लाइन आप लोग जल्दी से जल्दी हिमाचल से पैदा करके दो हमें। ये शुभकामनाएँ आपको और आपकी पूरी टीम के लिए, और थैंक यू वेरी मच आपकी शेयरिंग के लिए।
thank you sir.